फ्रेंड्स, स्वागत है आपका electrical friend यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी ने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा हुआ है कि अब सभी कंप्यूटर में पास होंगे, कोई भी फेल नहीं होगा। कैसे पास होगा सब, कोई फेल नहीं होंगे, वो ऐसे कि अब हम कंप्यूटर की क्लास लेकर आ गए हैं। आप सभी के लिए डेली ये क्लास चलेगी, आप सभी लोगों के लिए टॉप टॉप लेवल पर यहाँ पे क्वेश्चन लिए हैं आप सभी लोगों के लिए। मैं यहाँ पे क्वेश्चन पहले थ्योरी कराऊंगा, फिर आप सभी लोगों को मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा एमसीक्यू बेस्ड। यहाँ पे क्लास आपके दोस्तों होगी आपकी फर्स्ट ये Introduction Of Computer. यहाँ पे हम कंप्यूटर का परिचय देखेंगे, फर्स्ट चैप्टर। दोस्तों यहाँ पे मैंने सोचा था कि एक ही वीडियो में सारा कवर कर लूँ, लेकिन दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती, काफ़ी कई जीबी जाकर के वीडियो बन रही थी, इसलिए मैं एक एक चैप्टर में आप लोगों को पढ़ाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे हम पहले देखेंगे थ्योरी के चैप्टर होगा, ठीक है। थ्योरी पहले यहाँ पे हम देखेंगे, उसके बाद मैं आपको एमसीक्यू कराऊंगा। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे जो कि एक हज़ार दोस्तों यहाँ पे मैं क्वेश्चन करा दूंगा, ठीक है, जो कि बहुत ही अच्छे होंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो दोस्तों कंप्यूटर की टेंशन आप लोग छोड़ दीजिए, अब आप सभी लोग मैं क्लास स्टार्ट कर रहा हूं। आप लोग बिल्कुल भी डेली में आप सभी लोग की क्लास होगी। यहाँ पे आज जो है ये क्लास होने है, जैसे बारह पंद्रह से आप सभी लोग को डेली यहाँ पे मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक है, रिकॉर्डेड वीडियो। तो आप सभी लोग के लिए बहुत ही अच्छी है, आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में अपने व्हाट्सअप पे टेलीग्राम पे शेयर कर दीजिएगा ताकि इन्फॉर्मेशन सब लोग को मालूम हो जाए। और इलेक्ट्रीशियन के लिए जो दोस्तों टेक्निकल की जो क्लास है, टेक्निकल के लिए दोस्तों उसकी भी जल्द ही मैं आप देखिए इसमें आपके जो जल्दी इसकी क्लास जो है कंप्लीट करके हम टेक्निकल की तरफ चलेंगे। टेक्निकल का भी सिर्फ कराते रहेंगे, इसका भी। वीडियो को पसंद आना दोस्तों एक लाइक करिएगा अपना प्यारा सा, और उसके बाद इसको शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, इसमें मेरी सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक क्लिक करके मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं वहाँ पर सारी क्विज वगैरह सभी आप सभी लोग में करवाऊंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे विषय सूची यानी कि आपके चैप्टर की जो लिस्ट है वो हम देख लेते हैं। और उससे पहले मैं आपसे दोस्तों कहना चाहूँगा दोस्तों, जिन कैंडिडेट जो इंग्लिश वाले इंग्लिश मीडियम से हैं उनके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, आप लोग टेंशन मत लीजिए। अभी मैं हिंदी में थ्योरी सारी करवाऊंगा, इंग्लिश के लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा। और इसमें हम यहाँ पे टोटल थ्योरी करेंगे और एमसीक्यू बेस्ड जो आपके क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू बेस्ड, उसकी मैं अलग वीडियो बना दूंगा। एक हज़ार क्वेश्चन वहाँ पे, एक हज़ार से ज़्यादा ही क्वेश्चन करवा दूंगा, don't worry, ठीक है, निकल जाएगा उसमें आप लोग का, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो अभी आप ये देखिए थ्योरी के जो है अच्छे से को देख लीजिए। देखिए यहाँ पे चैप्टर फर्स्ट होगा, यहाँ पे कंप्यूटर का सामान पहचान के Introduction Of Computer, फिर यहाँ पे डिस्कवरी ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का विकास, फिर यहाँ पे इंटरनेट आउटपुट है, मेमोरी है, personal computer, design tools, programming भाषाएं, डेटा प्रतिनिधित्व, सॉफ्टवेयर, डेटा संचार, इंटरनेट, ठीक है। और यहाँ पे आपका माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ है, फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर संबंधित संक्षिप्त यानी जो छोटे छोटे कंप्यूटर के फुल फॉर्म होते हैं वो आपको यहाँ पे याद करने के लिए वो चीज़ होगा, ठीक है।
देखिए दोस्तों, ये जो चैप्टर है अगर आप चढ़ना पढ़ना चाहें काफ़ी ब्रीफ में तो उसके लिए मैं आपको बुक बता दूंगा, अभी बुक की वीडियो अलग से बनाऊंगा तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं इस जो वीडियो बना रहा हूँ इसमें ये चैप्टर छोटे छोटे मैंने लिए हैं, ठीक है। क्यों छोटे लिए हैं? क्योंकि इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें हैं, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो इसमें दिया गया है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ छोटा चैप्टर है, आपको जल्दी ही वीडियो जो है कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो आप इसको देखिए। बाकी आप ब्रीफ में पढ़ना चाहते हैं, काफ़ी अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जो है मैं बुक बता दूंगा, आप उसको पढ़ सकते हैं। बाकी आपको ये चीज़ पता ही है, पचास में से बीस नंबर आपको क्वालिफाइंग है, जो कि आपको ज़रूरी है करना, नहीं तो आपको टेक्निकल की कॉपी नहीं चेक होगी, ठीक है। इसके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो चलिए हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं पहले चैप्टर के बारे में। यहाँ पे दोस्तों देखिए दिया गया है फर्स्ट चैप्टर आपके आता है, आता है यहाँ पे कंप्यूटर सामान्य परिचय, ठीक है। ये फर्स्ट चैप्टर है सामान्य परिचय। कंप्यूटर क्या है ये पूछा है, कंप्यूटर क्या है। देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कंप्यूटर जो होता है, कंप्यूटर को आप क्या समझते हैं? कंप्यूटर को हिंदी में क्या हम लोग क्या कहते हैं? संगणक। क्या कहते हैं? संगणक। कंप्यूटर को हम कहते हैं संगणक। संगणक दोस्तों मतलब क्या होता है? संगणक का मतलब ये होता है कि गणना करने वाला, जो चीज़ गणना करे, कैलकुलेट करे, उसी को हम यहाँ पे कंप्यूटर संगणक इसको हम कहते हैं। कैसे होता है ये, कैसे गणना करता है, मैं आपको बताता हूँ। सपोज that दोस्तों आपने आपको कीबोर्ड आपने लिया, ठीक है, कीबोर्ड देखिए यहाँ पे अभी मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। यहाँ पे जब पहले परिचय देख लीजिए, उसके बाद सारे डिटेल वीडियो आपके डिस्कवरी, हिस्ट्री वगैरह सब कुछ आएगा आगे, और यहाँ पे जनरेशन सब कुछ आ जाएगा आगे आगे चैप्टर में। देखिए यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए आपको क्या करना है, कीबोर्ड से आपने टाइप किया यहाँ पे टू प्लस थ्री, ठीक है, ये आपने कीबोर्ड से टाइप किया, इसका रिजल्ट क्या आया, फाइव। ये रिजल्ट आया फाइव आया ना। तो कंप्यूटर ने क्या किया, आपने इनपुट दिया कीबोर्ड से, ठीक है, इनपुट लिया वो, उसने आगे जा कर के अंदर आपका सीपीयू में ये चीज़ प्रोसेस हुआ। प्रोसेस करने के बाद मॉनिटर में आपने स्क्रीन पे आपने देखा, मॉनिटर पे स्क्रीन पे जो आप देख पा रहे हैं ये स्क्रीन है, इसमें आपने देखा कि two three two plus three is equal to five आ गया सामने, ठीक है। तो ये क्या दिया, इसने रिजल्ट दिया, इसने आउटपुट दिया कितना, फाइव हमें आउटपुट देखने को मिला। तो इसने किया क्या, इसने गणना किया ना, इसने कैलकुलेट किया, कैलकुलेट किया, और कंप्यूटर जो है वो बाइनरी लैंग्वेज को समझता है, ठीक है। बाइनरी लैंग्वेज यानी कि जीरो एंड वन को ये समझता है, ऑन और ऑफ को, ठीक है, इसी को समझता है ये। तो हम जब इसमें ये चीज़ जब इनपुट देते हैं तो इस सामने इसका रिजल्ट आ जाता है। तो कुछ कुल मिलाकर दोस्तों इसका मतलब ये है, ये कैलकुलेशन करता है, ये गणना करता है कंप्यूटर को, इससे हम यहाँ पे हम समझते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दूँ, कंप्यूटर का जो एक क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, फादर ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर की खोज किसने की। दोस्तों जो कंप्यूटर की खोज होने की शुरुआत जो की थी उनको कहा जाता है जो चार्ल्स बैबेज को, ठीक है, सर चार्ल्स बैबेज को जो है, चल चार्ल्स बैबेज को कंप्यूटर का पिता या फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है, चार्ल्स बैबेज। इसको आप याद रखिए। अभी मैं आपको इसको जो आगे वीडियो आएगा डिस्कवरी वाली, उसमें मैं आपको बताऊंगा। इसका खोज चार्ल्स बैबेज ने किया था, और कब किया था इसको? 1830 ईस्वी में, ठीक है, 1830 ईस्वी में चार्ल्स बैबेज ने किया था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसको कई लोगों ने इसको, क्योंकि जो 1871 में इनकी मृत्यु हो गई थी चार्ल्स बैबेज की, तो आगे का काम जो है कुछ इनके जो इन्होंने आगे काम किया था उनके कुछ इनके बेटे ने किया था हेनरी बैबेज ने, और अदर जो लोग हैं साइंटिस्ट, उन्होंने मिल करके कंप्यूटर के जो है वो आ, सारे जो आगे काम को बढ़ाया था, आगे उन्होंने खोज किया था, ठीक है। बाकी यहाँ पर 1830 में इसकी जो है डिस्कवरी शुरुआत चार्ल्स बैबेज ने कर दी थी कंप्यूटर की, ठीक है। ये चीज़ आप लोग जान लीजिए, ठीक है। वही चीज़ दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है, आप यहाँ पे देखेंगे इसको, अगर थ्योरी देखेंगे, कंप्यूटर एक सर्वशक्तिमान सुपरमैन की तरह है, परंतु ऐसा नहीं है, यह केवल एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, ठीक है। मतलब हम लोग जानते हैं कंप्यूटर एक सर्वशक्तिमान सुपरमैन की तरह है, तो ऐसा नहीं है, परंतु यह ऐसा ऐसा है नहीं है, ठीक है, ऐसा ऐसा है नहीं, केवल यह एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। दोस्तों वही सिंपल बात ना, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन ही तो है भाई, इलेक्ट्रॉनिक मशीन ही है। यहाँ पे हम ये सारा जो आपका सीपीयू हो गया, फिर यहाँ पे कीबोर्ड मॉनिटर सब कुछ यहाँ पे लगा होता है, लगाते हैं सारा इसमें जो है लाइट लगा दिया आपने, अपने सॉकेट में चलता रहता है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन तो एक तरफ कंप्यूटर आपका इसमें, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पे क्या कह रहा है आगे देखिए, यहाँ पे लिखा क्या गया है, यहाँ पे कंप्यूटर, देखिए अंग्रेजी जो शब्द है कंप्यूटर की खोज, जो कंप्यूटर शब्द है, कंप्यूटर का वर्ड है, उसकी खोज कैसे हुई, तो इसकी जो खोज है तो वो कंप्यूट वर्ड से हुई, ठीक है। ये देखिए दिया गया है अंग्रेजी शब्द ये कंप्यूटर से बना है, जिसका अर्थ है गणना करना। जैसे मैं आपको बताया कि कंप्यूटर गणना संगणक कहते हैं, तो कंप्यूटर का जो कंप्यूटर का मतलब इसका गणना करना, किसी चीज़ को जो है कैलकुलेट करना, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। अब कैसे करता है कैलकुलेट, जो कंप्यूटर इसमें जो डेटा होता है, जो डेटा हम यहाँ पे कीबोर्ड से टाइप करते हैं, वो डेटा वो एक्सेप्ट करता है, ठीक है। वह इसे जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसके अनुसार ये हमें प्रोसेस करता है। प्रोसेस से सारा किसमें होगा, आपका सीपीयू में सारा प्रोसेस होगा। उसके बाद जो है ये हमें रिजल्ट दिखाता है मॉनिटर पे, ठीक है। तो ये आप लोग जान लीजिए। सीपीयू जो, ठीक है, कंप्यूटर का हार्ट या ब्रेन इसको कह सकते हैं, कई तरह से नाम जानते हैं। तो सीपीयू दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, सारा प्रोसेस जो होता है वो सीपीयू के ही अंदर होता है। बाकी आप मॉनिटर, कीबोर्ड वगैरह तो आप बाहर देखते हैं, ठीक है। तो आगे यहाँ पे हम बढ़ते हैं, ठीक है। अब इसको आप पढ़ना चाहें इसको पढ़ सकते हैं, बाकी जो इसमें इंपॉर्टेंट मैं आपको वो बता रहा हूँ, ठीक है। आगे यहाँ दोस्तों हम बढ़ते हैं, क्या कह रहे हैं इसमें, कंप्यूटर संबंधित प्रारंभिक शब्द, इसकी जो आपके शब्द है elementary words relating computer, data, ठीक है। डेटा दोस्तों होता क्या है, डेटा दोस्तों होता क्या है, यह अव्यवस्थित आंकड़ा तत्व या प्रोसेस के पहले की अवस्था में साधारणतः डेटा को दो भागों में बांटा जाता है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये तो ये लैंग्वेज हो गई इसकी बुक की, मैं आपको अपनी लैंग्वेज बताता हूँ, ठीक है। डेटा दोस्तों एक, एक होता है अल्फ़ाबेट, ठीक है, अल्फ़ाबेट होता है, अल्फ़ा न्यूमेरिक होता है, फिर आपका न्यूमेरिक डेटा होता है। कैसे होता है ये अल्फ़ाबेट, देखिए आपने एक ए बी C D, इस तरह से अपने आपको नाम लिखना हुआ। तो क्या हो गया ये, ये आपका हो गया अल्फ़ाबेटिक हो गया, ठीक है, अल्फ़ाबेटिक डाटा हो गया, यानी कि आपका अल्फ़ाबेट इसमें आ रहा है, ठीक है। और जो आपने suppose zero one two three up to nine, ठीक है, नाइन तक यहाँ आपने अपनी ये क्या हो गया न्यूमेरिक, यानी कि अंक है ना, ये अंक हो गया, तो ये न्यूमेरिक डाटा हो गया। दो टाइप के डाटा हो गए, कौन कौन से हो गए आपके, एक हो गया संख्यात्मक, संख्यात्मक डाटा जिसको हम न्यूमेरिकल डाटा कहते हैं, फिर यहाँ पे अल्फा न्यूमेरिक डाटा, इसको हम यहाँ पे अल्फा न्यूमेरिक या अल्फा इसको डाटा हम कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या आता है जो अल्फा, देखिए एक एक देखिएगा, फर्स्ट वाला जो दोस्तों यहाँ पे संख्यात्मक डाटा होता है जो जीरो से नौ तक इसको अंकों में कहते हैं, जैसे कि का प्रयोग किया जाता है। इसमें हम कर्मचारियों का वेतन, परीक्षा में प्राप्त अंक, गणना, रोल नंबर, अंकगणितीय संख्याएं आदि करते हैं। मैंने आपको बताया नहीं कि आपको जैसे कि जो कैलकुलेशन करते हैं, मान लीजिए दोस्तों कैसे आप जानेंगे कौन सा न्यूमेरिक डाटा है, मान लीजिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मान लीजिए किस जो है कि हमें यहाँ पे ऐड करना हुआ यहाँ पे दो हज़ार, ठीक है, दो हज़ार, ठीक है, माइनस पंद्रह सौ, ठीक है, ये करना हुआ, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये दो हज़ार और ये पंद्रह सौ क्या है, ये न्यूमेरिक डाटा हुआ। क्या हुआ, न्यूमेरिक डाटा हुआ, ठीक है, न्यूमेरिकल है, है ना, डिजिट हमारे पास है। तो यहाँ से ये कंप्यूटर जब इसमें हम ये जब कीबोर्ड से इसमें ये चीज़ प्रोसेस देंगे, इसमें हम डाटा देंगे, तो ये चीज़ डाटा ही तो हुआ, ये, ये इसको हम डाटा ही बोलते हैं, जो दो हज़ार पंद्रह सौ देखें इसी को डाटा बोलते हैं। जब आपका सीपीयू में प्रोसेस होगा अंदर, तो ये चीज़ें जाने के बाद जब मॉनिटर पर जा इसका रिजल्ट आएगा, इसमें कितना शो करेगा, पाँच सौ शो करेगा ना, तो ये भी आपका जो डाटा आया पाँच सौ सामने, ये भी आपका न्यूमेरिक ही डाटा है, तो इसी को हम इसको न्यूमेरिक डाटा कहते हैं, ठीक है। वेतन जो आएगा वो भी डिजिट में ही आएगा, कर्मचारी जो एम्प्लॉय होते हैं उनका वेतन भी न्यूमेरिक में ही आएगा, डिजिट में ही होगा, ऐसा तो है नहीं वो अल्फा न्यूमेरिक होगा वो, है ना। और जो अंक हम प्राप्त करेंगे परीक्षा, मान लीजिए हम किसी ने जो है मान लीजिए सौ में से आपका होता है, सौ में से मैथ मान लीजिए आपके तैंतीस, ठीक है, और इसमें मार्क्स मिनिमम मार्क हो गए, सभी में इसी तरह जो आपका तैंतीस होता है, साइंस में तैंतीस हो गया, तो मान लीजिए किसी ने मैथ में पाया आपका नाइन्टी नंबर पा गया, साइंस में एट्टी नंबर पा गया, ठीक है, इस तरह से मान लीजिए कैंडिडेट अपने नंबर पा रहे हैं, तो ये चीज़ जो होता है ये न्यूमेरिक डाटा होता है, ठीक है। हम आगे बढ़ते हैं, जो अल्फा न्यूमेरिक डाटा है, देखिए अल्फा न्यूमेरिक अल्फाबेटिकल से मालूम हो रहा है कि ये अल्फा न्यूमेरिक किसी दूसरे राज्य में गए, ठीक है, अदर स्टेट में आप गए, वहाँ से आपको पूछा गया आप जो है किस राज्य से आते हैं, ठीक है, तो आप कहेंगे मैं उत्तर प्रदेश राज्य से आता हूँ, उत्तर प्रदेश राज्य से हमारा ये जिला मान लीजिए आपका इलाहाबाद है या प्रयागराज इसको कह सकते हैं, या आपका अयोध्या हुआ या लखनऊ हुआ, किसी भी ज़िले से आप हैं, आप ये बताएंगे ना I am belong to, I am belong from या I am from Uttar Pradesh, ठीक है, फला डिस्ट्रिक्ट, ये डिस्ट्रिक्ट का नाम बता देंगे, ठीक है। इस तरह से ये क्या हुआ, ये आपका ये अल्फा हो गया, ये एड्रेस हो गया, ठीक है, क्योंकि इसमें जो आपका सिटी का नेम आ रहा है, इसमें आपका सिटी भी आपका ये अल्फा, ये आपका अल्फ़ाबेटिकल हो गया ना, और आपका आपका जो स्टेट आ रहा है यूपी आपका ये भी आप अल्फ़ाबेटिकल हो गया, तो ये क्या हुआ, ये अल्फ़ा न्यूमेरिक इसमें हम कह सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ हो गया। और दोस्तों इसमें अल्फ़ा न्यूमेरिक कह रहा है, अल्फ़ाबेटिकल रहेगा, इसमें न्यूमेरिक भी रहेगा, न्यूमेरिकल रहेगा। जैसे मान लीजिए आपको पूरा एड्रेस बताना है, तो मान लीजिए यहाँ पे आपको तैंतीस नंबर गली है और आपका ये लखनऊ में आपका यहाँ पर रहते हैं गोमती नगर में, इस तरह से मान लीजिए, तो ये आपका मिला करके अल्फा न्यूमेरिक टोटल हो गया, ये आपका अल्फ़ाबेटिकल हो गया, है ना। तो इस तरह से इस डाटा को हम कहते हैं अल्फा न्यूमेरिक डाटा। दो टाइप के हो गए, कौन कौन से, numeric data, alpha numeric data, ठीक है। ये जो है सूचनाओं को एक डेटा का प्रोसेस करने के बाद हमें परिणाम प्राप्त होते हैं। देखिए जो इसमें किताब की लैंग्वेज में आप वो भी आप देख सकते हैं, और मैं आपको जो बता रहा हूँ वो आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिए, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। कंप्यूटर की विशेषता क्या है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर ये तीव्र गति से कार्य करता है, अर्थात समय की बचत होती है, बिल्कुल सही है। कंप्यूटर बहुत फास्ट वर्क करता है। कैसे फास्ट वर्क करता है, हमने कीबोर्ड से कोई भी इनपुट दिया, ठीक है, कोई भी इनपुट दिया, हम यहाँ पे वन प्लस वन टाइप किए, कंप्यूटर फटाक से प्रोसेस करके सेकेंडों में दोस्तों यहाँ पे टू देता, माइक्रो सेकंड में देता है, ये प्रोसेस करके टू हमें आंसर दे दिया। तो क्या करता है, इसकी गति बहुत फास्ट होती है ना, बहुत तीव्र गति से करता है, और ये सेकंड कह रहा है त्रुटि ही, त्रुटि रहित कार्य करता है। कंप्यूटर बिना गलती किए कार्य करता है, ठीक है। एक दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है, कंप्यूटर जो गलती करता है, इसमें ये, ये कह रहा है कि ये त्रुटि रहित कार्य करता है, बिल्कुल सही है, इसमें त्रुटि रहित कार्य करता है, लेकिन कंप्यूटर से भी जो कुछ गलती होती है उसको कहते हैं बग। कंप्यूटर जो गलती होती है उसको हम बग कहते हैं, ठीक है। ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। अभी मैं आपको उसमें आपको जो आपका एमसीक्यू करा उसमें बता दूंगा, बग कहते हैं कंप्यूटर जो गलती करता है, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अगला दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि यह अस्थायी तथा विशाल भंडारण क्षमता की सुविधा देता है, ठीक है। अस्थाई अस्थाई दोनों होता है, तो स्टेबल अनस्टेबल दोनों होता है। हम कंप्यूटर में जो मान लीजिए टाइप की जो हमारी मेमोरी होती है उसमें सारा डेटा सेफ हो जाता है, वो लाइफ टाइम तक रहता है, है ना, जब तक मेमोरी आपकी ख़राब ना हो जाए वो रहता ही है उसमें, है ना। कुछ ऐसा होता है हम टाइप किए वो उसको इरेज कर दिए तो वो चला गया, है ना, तो ये चीज़ होता है, अस्थायी अस्थायी दोनों डाटा होता है। चार नंबर यहाँ पे है, या पूर्व निर्धारित निर्देशों प्री डिफाइंड इंस्ट्रक्शन के अनुसार तीव्र निर्णय लेने में समय सक्षम है, निर्णय में सक्षम है। इसका मतलब क्या है, प्री डिफाइंड इंस्ट्रक्शन मतलब कि कंप्यूटर में दोस्तों प्रोग्रामिंग की जाती है, आप सभी को पता है ना प्रोग्रामिंग होती है। तो प्रोग्रामिंग जो की जाती है उसमें ये प्रोग्राम डाला जाता है कि मान लीजिए हमें यहाँ पे लिखना है UPPCL TG2 लिखना है, ठीक है, UPPCL TG2 लिखना है, आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें कितने फॉर्म फिलअप हो रहे हैं वो ऑटोमेटिक डिजिट इंक्रीज। मान लीजिए यहाँ पे पहले दिन फॉर्म फिलअप हुआ एक हज़ार, ठीक है, यहाँ पे अगले दिन फॉर्म हुआ यहाँ पे एक one plus two plus three, ये इस तरह से ऐड होता जाएगा। तो क्या हो रहा है इसमें, ये ऐड हो रहा है ना, ये ऐड हो रहा है क्योंकि ये जो इसके जिसमें डाटा सेट किया गया है, जिसका जो इसका इसमें डाटा पूरा सेट है इस हमारे कंप्यूटर में, ठीक है, जो इसमें प्रोग्रामिंग की गई है, प्रोग्रामिंग में ये डाटा सेट की गई है कि ये ऑटोमेटिक प्री डिफाइंड होता है, ये ले लेता है कि हमें इसका कैलकुलेट कर लेता है ऑटोमेटिक ये कितना इसमें फॉर्म फिलअप हुए हैं UPPCL TG2 में, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ TG2।
TG2 का, बाकी अदर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। आगे यहाँ पे हम बढ़ते हैं, कह रहा है कंप्यूटर के उपयोग, यूज़ ऑफ कंप्यूटर। तो दोस्तों आपको सिंपल भाषा में कहें तो कंप्यूटर का यूज़ जो है आजकल हर डिपार्टमेंट में देखेंगे, हर क्षेत्र में आपको कंप्यूटर का जो है वो यूज़ देखने को मिलेगा, हर जगह कंप्यूटर का यूज़ है, ठीक है। आपको कंप्यूटर नहीं आता समझिए बहुत गलत है। आप मोबाइल यूज़ करते हैं, मोबाइल समझिए छोटा कंप्यूटर है, मोबाइल तो सही आपको छोटा कंप्यूटर समझिए, ठीक है। तो कंप्यूटर का यूज़ बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर देखिए उपयोग क्या क्या दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। एजुकेशन में आपका, साइंटिफिक रिसर्च में, रेलवे स्टेशन में, बैंक, डिफेंस, बिजनेस, एडमिनिस्ट्रेशन, और यहाँ पे मेडिकल साइंस, और आपका यहाँ पे कम्युनिकेशन, रिजर्वेशन, सभी में होता है ना। आप एजुकेशन देख लीजिए, एजुकेशन क्षेत्र कंप्यूटर का यूज़ है। और रेलवे में देखिए आप टिकट करवाते हैं, वहाँ पे कंप्यूटर का यूज है। कोई भी टिकट कर रहे हैं वो भी आपका वही उसी चीज़ का यूज है, है ना। बैंक में जाइए, बैंक जो भी एम्प्लॉय होता है सारा वर्क कंप्यूटर पे होता है। या आप बिजनेस देख लीजिए, बिजनेस में भी आप सिस्टम कोई भी एक्सेल सीट बनाना हुआ, बिजनेस सीट हो गई, ठीक है, तो डाटा तो सारा कंप्यूटर पर वर्क होता है। आप प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में देख लीजिए, प्रशासन में इसी यूज करती है। तो चिकित्सा में देखिए, मेडिकल साइंस जो उसका सबसे ज़्यादा यूज होता है आपका कंप्यूटर का। आपका आप यहाँ पे प्रकाशन पब्लिकेशन में भी जैसे आप किताब उताब छप रही है आप देख रहे हैं, मैं जो आपको बता रहा हूँ, ये भी इसमें भी कंप्यूटर का यूज है। मनोरंजन, कम्युनिकेशन, हर जगह दोस्तों कंप्यूटर का जो है आविष्कार, मतलब इसका, इसका जो है यूज उपयोग हो रहा है, ठीक है। तो ये आप जान लीजिए। कंप्यूटर के कार्य क्या होते हैं, कंप्यूटर के कार्य कह रहा है फंक्शन ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। ये आप देखिएगा क्या कह रहा है, डाटा कैलकुलेट करना, डाटा स्टोरेज या डाटा प्रोसेस, डाटा आउटपुट, ठीक है। ये कंप्यूटर के चार कार्य हैं, ठीक है। ये चार कार्य कैसे हैं, डेटा अंकलन, डेटा अंकलन का मतलब तो क्या है, यानी कि डाटा कलेक्शन, ठीक है। कलेक्शन कैसे करेगा मैं आपको बता रहा हूँ। कलेक्शन होता कैसे है डाटा का, कैसे कंप्यूटर कलेक्ट करेगा। मान लीजिए कलेक्शन जब हम उसमें कुछ इनपुट देंगे तभी तो डाटा कलेक्ट करेगा। कैसे कलेक्ट करेगा, देखिए यहाँ पे हमने मान लीजिए यहाँ पे हमने टाइप किया ए, ठीक है, ए टाइप किया, ए या बी सी डी, इस तरह से मैंने टाइप किया, कुछ भी टाइप किया, कुछ भी आप टाइप करें टाइप कर, तो ये क्या किया हमारा डेटा को ये क्या किया कंप्यूटर कार्य करता है, ये कलेक्ट करेगा, ठीक है। कंप्यूटर जो है कार्य क्या होता है, डाटा को हमारे कलेक्ट कर दिया। कलेक्ट करने के बाद दोस्तों ये क्या करता है, डाटा को प्रोसेस करता है, फिर हमें आउटपुट में दिखाता है ना। और ये डाटा कलेक्ट करने के बाद जब इसे आउटपुट में दिखाएगा उसके बाद क्या होता है, ये स्टोर करता है ना कंप्यूटर, ये स्टोर कर लेगा स्टोरेज में, ये सेव हो जाएगा। सेव करने के बाद, जैसे सेव करने के बाद दोस्तों ये प्रोसेस होता है, ठीक है, आपको बता दूं ना, डेटा कलेक्ट करेगा, फिर इसमें प्रोसेस करेगा, फिर जो आपका यहाँ पर दोस्तों ये जो दो नंबर आप देख पा रहे हैं ये तीन नंबर होगा। डाटा का आकलन जो आप देख पा रहे हैं ये जो होगा इसमें आपका ये आपका तीन नंबर में आ जाएगा, ठीक है, ये आप जान लीजिएगा। तो, तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर तो कंप्यूटर करें कि हम यहाँ पे कोई यहाँ पे एग्जांपल मान लीजिए हम बता आपको ए बी सी ये दिया हमने, उसके बाद कंप्यूटर ने इसको प्रोसेस किया, इस उसके बाद यहाँ पे डाटा को स्टोर कर दिया, फिर यहाँ पे हमें आउटपुट कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से जो है कंप्यूटर करता है, जा करके आपका मेमोरी में सेव हो गया और हम लोग मॉनिटर में इसको आउटपुट उसका हम देख सकते हैं जो भी इसके डाटा देते हैं। तो जैसे मैं आपको पीछे बता दिया इसके बारे में आगे ही।
जो ये आगे का चीज़ें आ रही है मैं आपको पीछे ये दोस्तों इसको आगे मैंने एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि data processing, electronics data processing क्या है, data processing, electronics data processing क्या है इसका मतलब दोस्तों। यहाँ पे क्या कह रहा है, कंप्यूटर का निर्माण पहले निश्चित लक्ष्य प्राप्त करने के लिए, ये सब आपका जो हिस्ट्री आप वो देख सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आप इस ग्राफ समझिएगा, ठीक है। देखिए जो आप यहाँ ये चीज़ें देखिए, आप इसका जो कार्य, इसको आप यहाँ एक छोटे से ग्राफ से आप इसको समझिए क्या कह रहा है। देखिए यहाँ पे हमने जो इनकमिंग डाटा, हमने डाटा यहाँ पे दिया कंप्यूटर को, ठीक है, हमने यहाँ पे डेटा को दिया, यानी कि हमने कीबोर्ड से इसमें कुछ टाइप किया, कुछ भी टाइप किया। मान लीजिए यहाँ पे हमने किसी का नाम है सोनू, ठीक है, ये मैंने टाइप किया, या हमने टाइप किया कि यहाँ पे मान लीजिए कोई क्वेश्चन ले लिया या कुछ भी यहाँ पे मान लीजिए हम यहाँ पे एग्जांपल के तौर पर दोस्तों यहाँ पे हम लिख लेते हैं टू प्लस सेवन, ठीक है, ये मैंने टाइप किया। तो ये क्या हुआ, ये हमने कीबोर्ड में टाइप किया तो ये क्या होगा, ये इनकमिंग डाटा हो गया, है ना, कीबोर्ड मैंने टाइप किया तो इनकमिंग डाटा हो गया, ठीक है। फिर ये हमने टाइप करने की स्टार्टिंग की, फिर यहाँ पे इनपुट होगा, ये हमारे किसमें है, हमने इनपुट दे रहे हैं कीबोर्ड जिसको हम इनपुट दे रहे हैं। उसके बाद क्या होगा, डाटा क्या करेगा, जो दो प्लस थ्री है इसको प्रोसेस, प्रोसेस करेगा, अंदर जो आपका सिस्टम है सीपीयू में ये प्रोसेस होगा। प्रोसेस करने के बाद दोस्तों मेमोरी में आपकी ये यहाँ पे जाएगा, ये प्रोसेस, ये प्रोसेस होगा। प्रोसेस करने के बाद क्या होगा, जो हमारा मॉनिटर होता है, मॉनिटर के सामने ये इसमें आउटपुट कर ये दिखा देगा कि टू प्लस सेवन जो होगा वो होगा नाइन, ठीक है, ये इसका आउटपुट दिखाएगा। यानी कि दोस्तों क्या कर रहा है, यहाँ पे कैलकुलेट ही कर रहा है कंप्यूटर, ठीक है, कैलकुलेट तो कर रहा है, यहाँ पे इनकमिंग हमने डाटा यहाँ पे इनपुट दिया, फिर इसमें जो है इनकमिंग डाटा आपको मैंने टू प्लस सेवन यहाँ पे कीबोर्ड से टाइप किया, देन यहाँ पे ये इनपुट में गया, इस पर प्रोसेस हुआ, प्रोसेस को यहाँ पे मॉनिटर पे आउटपुट दिखा दिया, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या, फिर क्या आ गया यहाँ पे आउटगोइंग इन्फॉर्मेशन, ये जो आपकी आउटगोइंग इन्फॉर्मेशन, इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारी इन्फॉर्मेशन है आगे ये इन्फॉर्मेशन जाएगी, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जाके स्टोर हो जाएगी हमेशा के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये वर्क करता है। अब यहाँ पे आ जाता है कंप्यूटर सिस्टम। अब यहाँ पे देखिएगा कंप्यूटर की यूनिट के बारे में दिया गया है, ठीक है। ये उपकरण जो है एक समूह है जो कि एक समय साथ मिलकर डेटा प्रोसेस करते हैं। कोई भी दोस्तों जो मैंने आपको बताया वही चीज़ इसमें दिया गया है। नंबर एक यहाँ पे आता है इनपुट, वैसे जो इनपुट आता है, फिर आपका आता है इनपुट, फिर यहाँ पे आता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों होता है। अब देखिए इसमें क्या है, इनपुट में क्या करा कि वैसे इकाई को यूज़र से डेटा प्राप्त करने के लिए central processing unit electronics pulse के रूप में प्रवाहित ट्रांसमिट करता है, जैसे कि automatic teller machine, automatic teller machine ATM, ठीक है। एटीएम जब निकासी विड्रॉ के लिए हम हमें pin number, personal identification number डालते हैं, उसमें हमें इनपुट इकाई के रूप में कीपैड की उपयोग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दो नंबर क्या कह रहा है कि सीपीयू इसे प्रोसेस भी कहते हैं, या इलेक्ट्रॉनिक्स माइक्रोचिप है जो कि डेटा को इन्फॉर्मेशन बदल देती है, ठीक है, और बदलते हैं, प्रोसेस करता है, इसे कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है, ठीक है।
कहीं कहीं ब्रेन मिल जाएगा, कहीं कहीं हार्ट मिल जाएगा, कुछ भी मतलब सही बात है, बिल्कुल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है सीपीयू, ठीक है। यह कंप्यूटर सिस्टम में सारे कार्यों को नियंत्रित करता है या इनपुट आउटपुट में, ठीक है, तथा यह इनपुट आउटपुट में तो रूपांतरित करता है और यह इनपुट तथा आउटपुट में मिलाकर पूरा कंप्यूटर सिस्टम बनाया जाता है, जो कि आगे यहाँ पे लिखा गया। आगे दोस्तों यहाँ पे एक आपको और डायग्राम यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, जो मैंने आपको बताया वही चीज़ इसमें हिंदी में लिखा हुआ, आप इसको समझ सकते हैं, जो आपको मैंने ऊपर बताया आप इससे समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए इनपुट इनपुट यूनिट हो गई, फिर यहाँ पे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है, अर्थ लॉजिक यूनिट, कंट्रोल यूनिट, फिर मेन मेमोरी, फिर आपका आउटपुट, ठीक है, ये चीज़ें दिया गया है, ठीक है। देखिए जो अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, इसको हम कहते हैं ए एल यू, इसका फुल फॉर्म हो जाता है, ए एल यू का फुल फॉर्म क्या होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है। अर्थमेटिक तो हम कहते हैं नंबर, जो आपका नंबरिंग कर रहा है वन टू थ्री आपका या ए बी सी आपका अर्थमेटिक तो है, और कंप्यूटर जो हमारे लॉजिक को समझता है उसी की यूनिट कह रहा है। तो ये आपका इनपुट हमने दिया कीबोर्ड से, ये इनपुट हो गया। देन दोस्तों यहाँ पे जो आपका देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपका फर्स्ट होगा, यहाँ पे कंट्रोल यूनिट में जाएगा, ठीक है, कंट्रोल यूनिट जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए ये हमने इनपुट दिया, ये पूरा हमारा जो दे रहे हैं आप देख पा रहे हैं सामने, ये आपका ये सीपीयू हो गया, ठीक है, ये आपका पूरा का पूरा सीपीयू है, ठीक। तो ये सीपीयू आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ से हमने इनपुट दिया, ठीक है, तो यहाँ पे कह रहा है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है, यहाँ पे सारा प्रोसेस होगा, ठीक। जो हम इसमें लिखा है हमने एक दो तीन या ए बी सी जो भी लिखा है वो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी कि A L U, A L U में जाएगा। ये सारे चीज़ें समझेगा कंप्यूटर सी पी यू कि इसमें क्या इसमें लिखा गया। उसके बाद ये प्रोसेस करने के बाद फिर यहाँ पे हमें कंट्रोल यूनिट भेजेगा, फिर जाके ये हमें आउटपुट देता है, मॉनिटर देखते हैं, फिर यहाँ पे मेन मेमोरी भी आकर के सेव हो जाता है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट जो है ए एल यू के बाद देखिए यहाँ पे कुछ आपके सिंबल दिए गए हैं, जैसे यहाँ आप देख सकते हैं ग्रेटर देन, लेस देन या इक्वल टू, येस नो, ये आपके जो है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होते हैं। इसको आप पढ़ सकते हैं। अंकगणित तथा तार्किक गणना में होती है, अंकगणितीय गणना के अंतर्गत जोड़ा, घटाव, गुणा इत्यादि आता है। मैंने आपको बताया नहीं, अर्थमेटिक यानी कि आप समझ सकते हैं मैथ से ही है, ठीक है। फिर यहाँ पे कंट्रोल यूनिट होती है, या कंप्यूटर के सारे कार्यों को नियंत्रित करता है। कंट्रोल का मतलब ही होता है उसको नियंत्रित करना, जैसे इनपुट आउटपुट और डिवाइसेस प्रोसेस आदि, ये हो गया आपका। फिर यहाँ पे मेमोरी यूनिट होती है, ये डेटा को स्टोर करता है। आप सभी लोग पता है मेमोरी है तो स्टोर ही करेंगे, स्टोर करेगा। निर्देशों का संग्रह करने में प्रयुक्त है। मुख्यतः दो प्रकार की होती है, प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी। आप सभी को पता है प्राइमरी होती है, सेकेंडरी होती है, ठीक है। और जब कंप्यूटर कार्यशील रहता है तो अर्थात वर्तमान में उपयोग में रहता है डेटा को निर्देश संग्रह प्राइमरी मेमोरी में होता है। सेकेंडरी मेमोरी का उपयोग बाद लेटर में उपयोग होने वाले डेटा तथा निर्देशों को संग्रहित करता है, ठीक है। यानी दोस्तों इसमें मतलब क्या, वर्तमान उपयोग में जो हो रहा हो डेटा वो आपका प्राइमरी मेमोरी में हो रहा है, जो हम प्रोसेस कर रहे हैं वो आपका प्राइमरी में हो रहा है, ठीक है। उसके बाद जो, जो सेकेंडरी मेमोरी होती है उसमें जो आपका हमारा उपयोग जो डेटा होता है उसको हमेशा के लिए उसमें जो आपका रख लिया, जो आपका संग्रहित कर लिया जाता है, वो आपका सेकेंडरी हो गई। ये चीज़ें है। बाकी अभी मेमोरी चैप्टर अलग से आएगा, उसमें हम डिटेल्स पढ़ लेंगे, है ना। फिर यहाँ पे आउटपुट यूनिट देख सकते हैं जो हमको दिखाता है आउटपुट के बारे में, सर। यानी कि यहाँ पे क्या कह रहा है, थर्ड वाला आउटपुट यूनिट, यानी कि जो आपका जैसे कि कोई कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट हुई, उसके बाद डेटा ले करके जो उसे जो यूजर सामने बैठा हुआ है, ठीक है, वो हमें दिखा देगा कि हमने जो सारा प्रोसेस हुआ, हमें किसका रिजल्ट क्या रहा है, वो चीज़ यहाँ पे होता है, ठीक है। आप इसको पढ़ सकते हैं जो दिया गया है इसमें, जैसे कि इकाई जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट से डेटा ले करके उसे यूजर समझने में योग्य बनाता है, जैसे कि सब जब हम सुपर कंप्यूटर में, सुपर मार्केट में बिल आदि करते हैं तो हमें रसीद प्राप्त होती है, उसे एक कंप्यूटर का रूप है, आउटपुट उपकरण डिवाइस से प्रिंटर से प्राप्त कर लिया जाता है, ठीक है। जैसे कि हम मान लीजिए कहीं गए, मॉल में किसी गए, हमने कोई सामान परचेस किया, मान लीजिए हमने कपड़ा परचेस किया, ठीक है, परचेस करने के बाद गए वहाँ बिलिंग कराने, बिलिंग कराने के बाद जो कंप्यूटर में कितना हमारा पेमेंट हो गया वो वहाँ पे सबमिट करते हैं। सबमिट करने के बाद जो आ, आ, उन्होंने कीबोर्ड से ये एंट्री दी, उसके बाद सामने उनके एक डाटा आ जाता है, यहाँ पे आउटपुट दे देता है, हाँ इनका इतना पूरा अमाउंट हो गया है, तो वो आपको बिल निकाल के दे देता है, वही यहाँ पे कह रहा है, ठीक है। तो वो आपका आउटपुट यूनिट था, ठीक है। मैंने देखिए यहाँ पे ये किताब की लैंग्वेज है, मैं आपको वैसे ही सारा बता दिया जो अपनी लैंग्वेज होती है, इसे आप इजीली समझ जाते हैं, ठीक है। ये दोस्तों फर्स्ट चैप्टर था, ये कंप्यूटर का परिचय आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया है, देख सकते हैं इतना ही दिया गया है, ठीक है, इतना ही दिया गया, आप इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, मैं आपको बता दिया। बाकी जो भी और डाउट होगा आप इसको कमेंट कीजिएगा, और जो अगला चैप्टर हम इसको देखेंगे वो भी बहुत।